गूड मॉर्णी मैं यहां पर आज हम पर पढ़ेंगे चैप्टर वन और यहां पर आज हम देखेंगे लिए चैप्टर वन में कुछ खास नहीं था चैप्टर वन में जो पूरी की पूरी भूमिका है यानि कि मौडर्न हिस्ट्री कैसे श्टार्ट वही जो आधनिक भारत का इसमें कैसे किसे बदला हो आई एं कहां कहां कौन पूरा निवन्दा अत्मा के इसमें आप जयादा रही से है ठीक है चली स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो देखें मैं आप लोगों से बार-बार एकी बात करता रहा हूं कि आप चैप्टर वन है कैसे कब और कहां चली स्टार्ट करते हैं कैसे कब और कहां मैं नूट करते हैं किया करना है मैं देखिए पहला पॉइंट आज आपका इसमें फर्स्ट चैप्टर में 1870 में 1870 में स्कॉट्लेंड के अर्थ सास्त्री और राइनितिक दार्षनिक जैम्स मिलने तीन विसाल खंडों में ए हिस्ट्री ओफ बिटिस इंडिया नामक एक किताब लिखी पहला पॉइंट फिर से रपीट कर रहा हूं देखे 1870 में स्कॉट्लेंड के अर्थ सास्त्री और राइनित स्कॉट्टिक दार्षनिक जैम्स मिलने तीन विसाल खंडों में ए हिस्ट्री ओफ बिटिस इंडिया नामक किताब लिखी अब इसका सब पॉइंट लिखेंगे इसका सब पॉइंट है यह किताब है इस किताब में भारत के इतियास को भारत के इतियास को जो है तीन काल में हिंदू, मुसिलिमarin में बाटा गया है। इस किताब में भारत काके इत्यास को थी कालकंडों हिंदू, मुसिलिम में बाटा था के तो पहले का सब-point होगी आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं। से Tomb second point है आपका देखिए रॉअर्फ घलाई रॉबर्ट कलाई ने रेनेल को हिंदुस्तान के नक्षिञ्टर करने का संभा हिसार रीड़ और को हिह और स्वक्राइज ऐसार क्यों कुरान मेन के सेगिन की रानी विक्टोरिया मेरीं बेटेयन की रानी विक्टोरिया के तीसरे बेटे राजकुमार आर्थर को ड्यूक ऑफ कनाट की पद्वी दी गई थी तो चली आगे बढ़ते हैं अब हमारा चैप्टर नमर टू स्टार्ट होगा देखे चैप्टर नमर टू हमारा जो है यह है ब्यापार से सामराज तक यान हीते ब्यापार करें आये तो यहांपर सत्ता में आसीन होकर बैठ गये तो यह जानेंगे यह ही स्टार नमर टू बहुए यही से हमारा में जो मर्बॉप प्रसुन mitä ।on ऌहीं से स्टार्ट है थीक है छली स्टार्ट करते हैं आगकर वीडियो YES यहांपर आं आग आगकी तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखे पहला पॉइंट आणोट करेंगे सन 1620 में सन 1621 में East India Company ने ंग्लेंड की महारानी एलजाबेत प्रतम से इस प्रतम से चार्टर अर्थात इजाजयत नामा अहांसिल कर इजाजयत नामा हांसिल किया इजाजयत नामा हांसिल किया जिससे कमपनी को पूर्व से व्यापार करने का एकादिकार मिल गया पहला point फिट से रिपीट कर रहा हूँ सन 1620 में East India Company ने England की महारानी Elisabeth प्रथम से Charter अर्थात इजादत नामा हासिल किया जिससे कमपनी को पूर्व से व्यापार का एकादार एकादिकार मिल गया एकादिकार का मतलब क्या था एकादिकार का मतलब यठा के था कि अब ब्रेटैन की कोई और दूसरी कमपनी इस पूरव के चेतमे में Diamant पूर बाला इस्सा कौन सा पड़ा है निन हम लोगों के बाला जी है यह जो है इस साइप यह भारत पाला इस्सा है तरह से में प्यूरा फैला हुआ है और यहां पर कहीं जाकर मेंटरियन सी क्रोस करने के वाद इस साइड में पर ब्रिटेन तो ब्रेटेन का पूर बाला इस्सा यानि कि हम लोगों की तरफ बाला इस्सा हुआ कहने का मलब यह था कि ब्रेटेन से इस्ट इंडिया कंपणी के लावा कोई और दूसरी कंपणी पूर के से में व्यापार करने नहीं आएगी इसका एक अधिकार का मलब यहां पर यह हुगा ठीक है केवल इस्ट इंडिया कंपणी यहां पर व्यापार करेगी उसके लावा बेटेन की कोई और कंपणी नहीं आएगी हाँ second question यह है कि और किसी देश की कंपणी तो आ सकती है लेकिन बेटेन की कंपणी यहां पर अब नहीं आईगी ठीक है इसका मलब यह था एक अधिकार का तो पहला पॉइंट नोट हो गया आपका सेगेंड नोट डाल के आपको कुछ बात लिखनी है नोट डाल के जो लिखनी है वह बहुत इंपोर्टेंट है लेकिए पुर्थकालियों के खोजी यहांद को दिगामाने पुर्दगाल के खोजी आतरी बासको डिकामाने ही 1498 में पहली बार भारत तक पहुचने के समुधरी मार्क का पता लगाया था ठीक है पहला नोट में नोट करेंगे आप पुर्दगाल की खोजी यात्री बास्को धिकामाने ही 1498 में पहली बार भारत तक पहुचने के समुद्री मार्क का पता लगाया था ठीक है अब इसी में सब पॉइंट करेंगे लिखेंगे पुर्दगालियों ने अपना पहला ठिक अब बनाया था ठीक है कि सेगेंड निए और यहां पर लेकिन नोट टू लिखेंगे यह हो गया आपका नोट बन में पहला पॉइंट और उसका सब पॉइंट अब नोट टू है नोट टू ठीक है अब इसमें सत्रयवी सताब्दी की सुरुवात तक डच भी सत्रयवी फ्रांसीजी व्यापारी भी भारत आ गए ठीक है अब इसी में सब्पोइंट करके लिखेंगे करम लिखवा दे रहा हूं फ्रांसीजी ये क्रम आप लिख लीजिए ताकि आपको याद रहे और ये हर वार पूचा जाता है हर एक्जाम में फॉर्टकाली, ब्रेटिस, डच और फ्रांसीजी ठीक है आपको पता ही होगा कि यूरोप के बाजारों में भारत के सूधी कपड़े और रेसम की बहुत जादा मांगती इसके लाबा वो हमारे मसाले जैसे काली मिर्च, लॉंग, इलाइची, दाल चीनी इनकी भी बहुत जादा डिमांड थी ठीक है इसकी तलास में वो लोग यहां पर आये थे भारत में तो यह सोग आपको नोट का नहीं जरूत नहीं है इसके बारे में आपको पता है अल्लेडी चलिए आब आगे बढ़ते हैं तो नोट आपका खतम हो गया, नोट वन, नोट टू आपने डाल के खतम कर लिया, ठीक है अब देखिए, सेगेंड पॉइंट है आपका, सेगेंड पॉइंट है आपका, इस्ट इंडिया कंपनी में चलना है हम लोग ज्यान दखना, इस्ट इंडिया कंपनी में पहला पॉइंट तो नोट कर लिया आपने, अब सेगेंड पॉइंट है, पहली इंग्लिस फैक्टरी पहली English factory 1651 में हुगली नदी के किनारे शुरू हुई इसी में सब पॉइंट है, ब्यापारियों को उस जमाने में factor कहा जाता था, यानि ब्यापारियों को तब factor कहा जाता था उस जमाने में, ठीक है, सेकिन पॉइंट का ही सब पॉइंट है आपका थर्ड पॉइंट है आपका यहां पर, थर्ड पॉइंट है आपका, देखें थर्ड पॉइंट आप रोट करेंगे, बोलता जा रहा हूँ 1696 में 1696 में जो है फैक्टरी की किले बंदी शुरू होई फैक्टरी की क्या शुरू होई किले बंदी करना शुरू कर दिया किले बंदी शुरू होई ठीक है 1696 में फैक्टरी की किले बंदी शुरू होई चौथा पॉइंट आप लिखेंगे 1698 में अब देखे 1696 तो आपने रूट कर लिया अब चौथा पॉइंट है यानि कि इसके दो साल बाद इसके दो साल बाद यानि कि 1698 में अंग्रेजों ने मुगल अफसरों को रिष्वत देकर तीन गाउं की जमिदारी भी खरीद ली 1698 में अंग्रेजों ने मुगल अफसरों को रिष्वत देकर तीन गाउं की जमिदारी भी खरीद ली अब इसमें सब पॉइंट करके लिखेंगे सब पॉइंट तीसरे वाले में ही चौथे वाले में सोरी इनमें से एक गाउं काली काता था जो बाद में कलकत्ता बना इनमें स औरंग जेव से सुनक को चुकाये गोरनी करने का फर्मा जारी कर वालिया जै़कर इन लोगों ने क्या किया कि इं लोगोंने पहले क्या था इनको व्यापयर करने के लिए भारत में सुऽ कुआना पढ़ता था जो वहां के जो राजसी चेत्री उन्हें सुलक चुकाणा कमपनी ने औरंग जेव से सुल्क चुकाई बिना ब्यापार करने का फर्मान जारी करवा लिया ठीक है यह पांचमा पॉइंट है अब छटमा पॉइंट है आप नोट करेंगे यहाँ पर छटमा पॉइंट आपको बहुत इंपोर्टेंट है देखे बंगाल के नवाव जो बं पर अलिवर्दी खान है यूर यूर पार अलीवर्दी खान और उसके बाद कोन वनाई यूद्द दॉला है उसके वाद सिला जूद दॉला तो तीन नहीं हिते जुठ जायें आप इस्का फर्मान जारी करवाए था इसका दूरपियों गीये हुआ कि ये तो फर्मान ने जो इस फर्मान का दुरुपयोग करके खुद का निजी व्यापार भी चला रहे थी यानि खुद प्रत्थक ब्यापार भी करते थे और इस फर्मान को दिखाकर बोल देते थे बहुत जारा काम चोरी करते थे पोलोग यह जूट बोल देते थे नहीं हमें भी जूट मिल गई है और अपना व्यापार भी उसके साथ में चलाते थे थे तो यह कहानी थी बैग्राउंट की वह मैंने बता दी तो छह पॉइंट ट्रेस में शह पॉइंट आपने नोट कर थी तो सिराज और नोट करेंग अपर का प्रोड करने में अलीवर्दी खान की मत्यू के बाद सिर्ण उद्धी में बंघू के नबाव बना सेगिंड पॉइंटि करेंगे इसी में सब्कुंइंड है कि इसी में सब्कूंइंट आप नूट करेंगे तो सिराज डौला ने चरशी की सब्कूर आने 3,000 सफाईयों के साथ नवाव ने 90 सिफाईयों के साथ कास्यम बजार में इस तिर्थ इंग्लिस फैक्ट्री पर हमला बोल दिया ठीक है इस राज जुद्वाला जो नवाब बना उसे थीज़ार सिपाईयों के साथ कास्य माजार मिश्चित फैक्ट्री पर हमला बोल दिया उसके बाद नवाब ने कंपणी के कलकत्ता इसके कले पर कब्जे के लिए कल अपनी के कलकत्ता के लिए उधर का रुख किया लेकि हमला बोलने का रिजन यह था कि सुराज दौला के पास ऐसे सूचना मिल गई थी कि अंग्रेज अपने अपने किलों की किले बंदी कर रहे हैं अपनी सेनाय जो कर रहे हैं तो दीजरे-दीरे करके कहीं नहीं हमारे सामरा जो खत्रा है इंसे उपर से अपना वो जो करता वो चुकाती ही नहीं थी ठीक है अपने आपको समझ रहे हैं तो इस बज़ें से इसने हमला किया था मापर ठीक है यह वाद अपने माइंड में माइंसेट क्लियर कर लीजिए ठीक है तो पहला पूइंट यहां पी आपका 1775 में 1775 में रोवर्ट कलाइड 1775 में रोवर्ट कलाइड के नित्रत में कम्पनी ने प्लासी के मैदान में सेना बेड़ी किसके खिलाब सिरा जुद्धोला के खिलाब ठीक है फिरसे रिबीट कर रहा हूं सेकेंड पूइंट खलकत्ता हां से निकल जाने की ख़वर सुनने पर मद्रास में तैनाथ कंपनी के अपसरों ने 1777 में रोबर्ट कलाइब की नित्रतु में कंपनी ने प्लासी के मैदान में सेना बेजी तो आप समझी यह हैं किसके खिलाब बेजी खिलाब बेजी सेना ठीक है तो सेकंड पॉइंट नोट का लिए आपका देखें थार्ड पॉइंट है यहां पर देखें इस प्लासी के युद्व में एक व्यक्ति और था जो कि सेना पति था वो था मीर जापर वो था और फॉलो करेगा तो वो इस जो है इस thousand कर में उन लोगों ने जो मीर जापर को अफित फीवर में कर लिया मीर जापर इनका सेना पती था मीर जापर इसुद में खडात हुगा सिराज और जूत्वार यसा को यह लेकिन वह लड़ा नहीं इसुद की विआए तो थाol conference कि ठाइना पती ठीक缺 जो नहीं चला है पता नहीं शिराज उल्ला का सैनापती यह प्रूट के लिए ठीक है थीन की कि गददारी की बज़ेसे च्राज उस्दौला हार गया ठीक है यह घद्दारी की बजाए से सिराज उद्वला हार गया तो ये था आपका तीसरा पॉइंट अब चौथा पॉइंट आपका देखे चौथा पॉइंट में आप लिखेंगे चौथा पॉइंट में आप सिराजुदोला को मार कर मीर जाफर को नबाब बनाया गया सिराजुदोला को मार कर मीर जाफर को नबाब बनाया गया ठीक है चलिए आगे बट से हैं तो ये था प्लासी का युद्ध पूरा अब चलिए अब अगला युद्ध है यह है बक्सर का युद्घ बक्सर का युद्द 1764 ठीक है? लिख ली दिए बक्सर का युद्द 1764 बक्सर का युद्ध यह वगा है…… 1764 ठीक है? 1764 चलिए इसमने नोट करेंगे आप देखें, क्या था? जो जो नवाब बने सब के सास्थ दिक्कत यह की थी कि एक तो कर देते नहीं पर कर चुकाते नहीं दे ऊपर से अपना अब यहां पर सासन चलाने लगे तो जो भी नवाब होते ते तो पहले हमारी मेज बनी होई और यह लोग कुछ हमारे मारी नहीं रहे हैं तो बो लोक बिरौध करने लगते थे तुझ ऐसा ही इसके साथ भी हुगा वहा है तो यहां पर पहला प्र, पहला पाइंट करेंगे मिर जाफर ने जब मिर जाफर ने company का बिरौध किया तो company ने हटाकर variantasına को नवाब कूओ ठीक है जब मीर्यापर ने कंपट्णी के विरूत किया तो कंपट्णी ने उसे हटा कर मीर कासिम को नवाब बना दिया ठीक है जब मीर कासिम परिशान करने लगा, तो बक्सर की लडाई में उसको भी हराना पडा. ठीक है? यह second point था, आपका. Second point नहीं था, शासिखे, यह पहले Point की Sub point बना लीजिए, second point मत करेजे, second point मत करेखे, second point रखेएंगे तो दिक्कत होगी. या फिर सेकंड पॉइंट ही रहने देजिए कोई दिखकर देजिए चलिए कोई दिखकर नहीं है ठीक है तो सेकंड पॉइंट आपका होगा जब जब मीर कासिम परिसान करने लगा तो बक्सर की लडाई इस सत्र सचोंग्ण में उसको भी अटाना पड़ा यहां और फिर से मीर जाफर को दुबारा बनावाफ बनाया गया अब फिर से मीर जाफर को दोबारा नवाब बनाया गया ठीक है अब फिर से मीर जाफर को दोबारा नवाब बनाया गया ठीक है अब नवाब को हर महीने पांच लाग रुपए कमपनी को चुकाने थे तो आपका थर्ड पॉइंट है अब फिर से मीर जावर मीर जावर को दुबारा नवाब बनाया गया अब नवाब को हर महीने पांच लाख रूपा कंपणी को चुकाने थे सौथा पॉइंट है आपका सौथा पॉइंट है सत्रे सो पैंशट में सत्रे सो पैंशट में मीर जावर की मित्तू के बाद मित्तू के बाद सत्रे सो पैंशट में मीर जावर की मित्तू के बाद रोबर्ट क्लाइब ने एलान किया मित्तू के बाद किसने एलान किया 1665 में मीर जाफर की मत्त्यू के बाद रोवर्ट कलाइब ने एलान किया कि अब हमें खुधी नवाब बनना पड़ेगा ठीक है आखिरकार आखिरकार 1765 में आखिरकार 1765 में मुगल समराट ने कंपनी को ही बंगाल प्रांत का दीवान निक्त कर दिया आखिरकार 1765 में जो मुगल समराट ने कंपनी को ही बंगाल प्रांत का दीवान निक्त कर दिया दीवान का मलब क्या हो गया रायस वसूने वाला अधिकारी ठीक है दीवान का मलब हो गया राजस वसूलने वारा अधिकारी ठीक है चौता पॉइंट विट्स रिपीट कर रहा हूँ 1765 में मीर जापर की मत्यू के बाद रोवर्ट कलाइब ने एलान किया कि अब हमें खुदी अब नवाब बनना पड़ेगा आखिरकार 1765 में मुगल समराइट ने कंपनी कोई बंगाल प्रांट का दीवान न्युक्त कर दिया ठीक है आब देखें पांच्वां फॉंट लखेंगे यहां पर आप बाठा फॉंट कर दियाbridge रिगाल है सब्सक्राफ के रखष्च के रायरि सब्रें प्रत्निदी में राइनितिक या व्योसायक प्रत्नेदी क्टेनाद कर दिये ठीक है उठके आगए नोट के लिखेंगे रौवर्ण के बारे में नोट दालके लिखना है रौवर्ण कलाईब न otros उस समय एक बात थी यानि कि उस समय कोई भी अंग्रेज अधिकारी या कोई भी अंग्रेज ब्यक्ति भारत इसलिए आना चाहता था कि ताके वह भारत से बहुत सारा धन जो है एकटा कर ले जाए और उसकी जिंदगी है आराम से इंग्लियान में अच्छी कासी बीत जाए इस उस समय देगी किताब मैं ही लेकिन आप की उत्स पूरी हैं किताब ही तकाब भी ठड़ नहीं हैं तो क्या था जो उस समय नही नवी वक्ते वो इसी आस में आते थे कि भारत जाएंगे और अपनी इंग्लेंड में अच्छी कादी जो जिन्दगी बुजरबसर करेंगे तो रोवर्ट कलाइब जो था रोवर्ट कलाइब इसने क्या किया इसने अभी भारत में बहुत सारा धन इकटा कर लिया था तो इसमे नोट करेंगे सी में रोवर्ट कलाइब में 1747 में जव इंग्लेंड से मदरास यानि चेन नहीं आया तब उसकी उम्र 18 साल थी तब उसकी उम्र 18 साल थी उसने भारत में बहिसाब दौलत जमा कर ली थी अब इसी में सबकॉइंट करके लिखेंगे सबकॉइंट करके लिखेंगे रोवर्ट कलाइब में 1767 में जब वह दो बार गवर्णर बनने के बाद भारत से रवाना हुआ हमेशा के लिए बारत से रवाना हुआ ठीक है सबकॉइंट है आपका इसी में अगला सबकॉइंट है यहां पर 1772 में 1772 में बिटिस संसत में उसे ब्रेश्टाचार के आरोपों में पर अपनी सफाई देनी पड़ी ठीक है इसी में अगला सबकॉइंट 1772 में उसे प्रेश्टाचार के आरोपों पर सफाई देनी पड़ी ब्रेश्ट में लिख देना लिख देना लिख देना आरोपों से बरी कर दिया अगला सबकॉइंट तो यह था रोवर्ट कलाइब जो आपने नोट डाउन करें पुरा जानकरी लिख ली अब चली आप आगे बढ़ते हैं अब देखे अगली जो हैडिंग है यह है सहायक संधी ठीक है अपने हैडिंग डाली अब देखे इसके आगे साइक संधी की आगे आपको एक बात ही है जोगास भिखर देखे तो छफ्पैस नहीं बचाएं यहां पर देखिके मैंलें बदे रहा हूं शाइक संधी कि आगे लिजेए यह तो गवरनर जोनल रिचेर्ड वेलेजली गवरनर四 देसे भी गहा जाता है ये स्टाट हुई है साथम्राइब 702 Dan टान्वे से अठारे सो फांच तक इसका राया बिल्लियम जो ए बेले जली का साथ संद आ है तो साइग संदी आप लिखेंगे इसमें जो रियासत जो रियासत इस बंदोबस्त जो रियासत साहेग संदी माल लेती थी उसे अपनी सुतंत्र सेनाय रखने का अधिकार नहीं रहता था पहला पॉइंट आप नूट करेंगे सहायक संदी में जो रहासर सहायक संदी को माल लेती थी सहायक संदी को माल लेती थी उसे अपनी सुतंत्र सेनाय रखने का अधिकार नहीं रहता था थीक है पहला point है second point है आपका second point है यहां पर उसे company की तरब से सुरक्षा मिलती थी और सहायक सेना के रखरकाव के लिए वे company को पैसे देती थी तो जुर्माने के तौर पर उनका इलागा कंपणी अपने कबजे में ले लेती थी तो जुर्माने के तौर पर उनका इलागा कंपणी अपने कबजे में ले लेती थी तीक है उधारण उधारण डालके लिए उधारण डालके आप लिए अबद के नवाप का आदा इलागा अथारे सो एक में और überdके नवाब का आदा इलाखा 8501 अवद के नवाब का आदा इलाका इसी आदार पर चीने गए खैदराबाद के कई इलाके इसी आदार पर चीने गए पिर से रिपीट कर रहा हूं दारण कि अबद के नवाब का आधा इलाका ब्रैकेट में 1801 में वह हैतरावाद के कई इलाके इसी आधार पर छीने गए ठीक है तो यह थी सहाइक संदी जिसे रिचरड बेले जली इस्टार्ट किया था तो चलिए बगे बढ़ते हैं अब आती है हेडिंग आपकी यहाणि अब आपकी अगली हैडिंग है मैसूर हैडिंग डाल लीजे मैसूर अ थीक है इसके आगे लिख दाएंगे मैसूर का आगे सब्सक्राइब पहला कि नोट करेंगे आप पहला पॉइंट आपको नोट करना है है तो इसके पुत्र ने और उसका पहला पॉइंट बिट से पिट कर रहा हूं है तथा टीपू सुल्टान है से कब सकता है 1782 से 1799 तक है थीपू सुल्टान 1782 से 1799 के नेत्रत तुम्हें मैसूर काफी तागतवर हो चुका था ठीक है फैला पॉइंट का लिया होगा है से 1781 से 1772 से 1799 के नेत्रत तुम्हें मैसूर काफी तागतवर हो चुका था ठीक है कि सेटीड पॉइंट और करेंगे 1785 में 1785 में टीपू सुल्टान ने 1785 में टीपू सुल्टान ने बंदर गाहों से चंदन की लकडी काली मिर्ट्स और इलाइट इलाइची का निर्यात रोग दिया ठीक है 1785 में टीपू सुल्टान ने बंदर गाहों से चंदन की लकडी काली मिर्च और इलाइची का निर्यात रोग दिया ठीक है इसमें टीपू ने भारत में रहने वाले फ्रांसी सी ब्यापारियों से गनेश्ट संबंद विक्सित किये और उनकी मदद से अपनी सेना का आदम की करण किया टीपू सुल्टान ने एक पैसा पहला सा सकता जिसने अपनी सेना का आदम की करण किया था उससे में क्या था कि जो हमारे भारती सेनिक थे वो इतने प्रजिच्छत नहीं थे बैल ट्रेंड नहीं थे और नहीं हमारे यहां इतने अच्छे किस्म के हत्यार थे ठीक है जैसे कि आपको पता होगा यूरोप में और दो ट्रेंग में थे नहीं हत्यारों में थे तो सबसे पहला सासा कि टीपू सुल्टानी था जिसने अपनी सेना का आदम की करण किया था ठीक है तो तीसरा पॉइंट डोट कर दिया होगा टीपू ने भारत में रहने वाले ठ्रांसीस जो है व्यापारियों से गनिश्ट संब्द बिक्सित किये और उनकी मदद से अपनी सेना का आदम की करण किया था ठीक है यह चार बार जंग होई यह यह पहली बार दूसरी बार थीसरी बार और दूसरी बार और यह चॉत보र ठीक है जह चार बार जंग होई 1392 में मराटों हैदराबाद की निजाम और कंपनी की सायोंत्र पहुजों के हमले के बाद टीपू सुल्तान को अंग्रेजों से संदी करनी पड़ी थी ठीक है संदी करनी पड़ी थी अब सब पॉइंट पांच में कही सब पॉइंट करके लिखेंगे इस संदी के तैद इस संदी के तैद उसके दो बेटों को अंग्रेजों के ने बंदक के रूप में अपने पास रख लिया इस संदी के तैद उसके दो बेटों को अंग्रेजों ब्रैक सब्सक्राइब कर रहा हूं तो पांच में का सब्पॉइंट इस संदी के तयाथ उसके दो बेटों को अंग्रेजों ब्रेकिट में लॉड कार्ण वालिस ने बंदक के रूप में अपने पास रख लिया ठीक है श्रीरंग पट्टनम है तथा सत्ता बोड्यार राजबंस के हाथों में सौब दी गई तदा सत्ता बोडियार राजवन्स के आतों में सौंप दी गई देखे टीपू सुल्तान की उम्रत्यू हुई है वो गोई है चार माई 1799 में चार माई 1799 में अम्रत्यू हुई है ये मैंसर नहीं था इसमें लिए मैं बता दे रहा हूँ आपको तो चली इसमें नोट करेंगे मराठों से लड़ाई में पहला पॉइंट है यहाँ पर 1761 में पानी पत की तीसी लड़ाई में हार के बाद मराठा राज्य कई राज्यों में बट गया ठीक है इस तरह से कर लीगी आप पहला पॉइंट पानी पत की तीसी लड़ाई में हार के बाद मराठा राज्य कई राज्यों में बट गया पहला पॉइंट इसी में पहले पाइंट पहले पाइंगे इन राज्यों की बागडोर सिंधिया और गयाक वार्ड और भौसले जैसे अलग अलग राज्यों के अंतरगर एक कन्फिड रीज्ऑ राज्मपंदल के सरस्वित की अब इसी में अगला अगला सब पॉइंट है ठीक है अब तीनों सा पॉइंट आपने लिख लिए अब अगला पॉइंट है सेगन पॉइंट है आपका यहां पर यह है महादजी सिंधिया और नाना फड़नीस महादजी सिंधिया और नाना फड़नीस अठारेवी सदी के आकर के दो प्रसित मराठा योद्दा और रायनितिक थे ठीक है यानि के महादजी सिंधिया और नाना फड़नीस अठारेवी सदी के आकर के दो प्रसित मराठा योद्दा और रायनितिक थे ठीक है यह सेगन पॉइ युद्द हुए माराथों के साथ एसा अंगरेजों के साह्थ पहला युद्ध without a-santi-ka पहला परहे पहला युदध तर्फा इस्革ंद सपहरивает उन्मर्फ्याथ 206 में साला नतीजा यह हुआ कि उडिशा और यमना के उत्तर मेस्चित आगराबा दिल्ली साइथ कई भूबाग अंग्रेजों के कबजे में आ गए ठीक है इसमें लिखेंगे मराठों की तागत कुचल दी गई मराठों की तागत कुचल दी गई ठीक है कुचल दी गई पेशवा को पेशवा को पुड़े से अठाकर कानपुर की पास बिठुर में पैंसन पर भेज दिया गया अब इसी में सब पॉइंट है या इसी में सब पॉइंट है आपका तीसरा वाला जो है तीसरा वाला सब पॉइंट है उसी में सब पॉइंट है बिंद के दच्छिड मे बूरे भू बागपर कमपनी का नेंद रखो गया है विंद के तक्षिट मेस्चट के वाद इसरे उद्ड के वाद के वाद स्प्रेंगा ने दावा उगए जो है आपकी यह है सर्वोच्चता का दावा ठीक है सर्वोच्चता का दावा आप चलिए इसमें लिखेंगे पहला पॉइंट है लौड हैस्टिंग्स ब्रैकेट में 1813-1823 तक गौर्णर जनरल के नेत्रत तुम्हें सर्वोच्चता की एक नई नीद सुरू की गई अब इसी में सर्वोच्चता की एक नई नीद सुरू की गई अब इसी में सब पॉइंट करके लिखेंगे पहले पॉइंट में कम्पनी का दावा था कि उसकी सत्ता सर्वोच्च है इसलिए वह बारती राज्यों से उपर है ठीक है इसी में से नाम है सेकंड पॉइंट आप लिखेंगे कि तूर कि तूर की रानी चेनमा ने अंग्रेजों का बिरोध किया फल सरूफ 1824 में उन्हें गरपतार किया गया और 1829 में जेल में उनकी ब्रत्यू हो गई फिर से रिपीट कर रहा हूं सेकंड पॉइंट कि तूर यानि ब्रेकेंट में करनाटक की रानी चेनमा ने अंग्रेजों का बिरोध किया फल सरूप 1824 में उन्हें ग्रपतार किया गया उता जेल में 1829 में उनकी मत्यू हो गई ठीक है अब इसी में सब पॉइंट है यह सेगंड पॉइंट में सब पॉइंट है चेनम्मा के बाद संगोली के एक गरीब संगोली के गरीब चोगिदार रायनना संगोली के एक गरीब चोगिदार रायनना ने यह प्रत्रोज जारी रखा चेनम्मा के बाद संगोली के एक गरीब चोगिदार रायनना ने यह प्रत्रोज जारी रखा ठीक है अंत में अंत में अंत में अंग्रेजों ने अंत में अंग्रेजों ने 1830 में उसे भी फांसीपल लटका दिया ठीक है तो दूसरे का सब पॉइंट यह आपने लिख लिए चेनमा के बाद संगोली के गरीब चौकीदार रायनना ने यह प्रतिरोध जारी रखा अंत में 1830 में अंग्रेजों ने उसे भी फांसीपल लटका दिया ठीक है थर्ड पॉइंट है आपका यहां पर थर्ड पॉइंट है 1830 के दसक के अंत में ठीक है 1830 के दसक के अंत में इस कंपनी को रूस के प्रवाव से डर हुआ 1830 के दसक के अंत में कंपनी को रूस के प्रवाव से डर हुआ कंपणी को रूज के प्रवाव से डर हुआ ठीक है पिर से रपीड ब्रवर Grand食ellaiggle 30, Beij motivate Control 830 के दिसक धास एक्ट में कंपणी को रूज के प्रवाव से डर हुआ इस लिए उन्होंने इस लिए उन्होंने उन्होंने क्या किया इस लिए के बीच अफगानिस्तान के साथ लंभी लड़ाई लड़ी और वहां अप्रितक्ष कमपनी सासन इस्थाभित कर लिया फिर रिपीट कर रहा हुँ 3830 के दसक के अंत में कंपनी को रूस के प्रभाव से डर हुआ इसलिए उन्होंने 388 से 842 के बीच अफगानिस्तान के साल लंबी रड़ाई लड़ी और वहां अप्रतेक्ष अप्रतेक्ष सासन इस्थाबित किया अब थाड़ पॉइंट में लिखेंगे स्थाफ़ाईंट करके अठ्वाल सब पॉइंट करके लिखेंगे 843 में सिंद पर भी कबजा अ सिंग की बज़ए से दाल नहीं गली। विराम 1749 में उनकी म्रत्यू के बाद दो लंबी लडाईयां हुई और 1849 में अंगरेजों ने पंजाब का भी अध्गरट कर लिया। और 1849 में पंजाब पर भी अद्गरड कर लिया, पिर से रिपीट कर रहा हूँ, तीसरे का सेगिंड सब पॉइंट है, इसके बाद पंजाब की बारी, परंतो महराजा रड़ी सिंग की बज़े से दाल नहीं गली, 1849 में उनकी म्रत्यू के बाद दो लंबी रड़ाईयां हुई और 1849 में पंजाब पर भी अद्गरड कर लिया, ठीक है, पंजाब पर भी इन लोगों ने अद्गरड कर लिया, ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब अगली जो नीत है निकी ये है विलाय नीत, ठीक है आपने हेडिंग डाल लीजे विलाय नीत, तो यहाँ पर आप पहला पाइंट लिखेंगे, अदिगरहड की आखरी लहर, अधिगरहड की आखरी लहर, 1849-1856 के बीच, गवर्ना जनरल, लॉड डल होजी के सासनकाल में चली, पर स्रीपीट कर रहा हूं, बले नीत का पहला प 1856 के बीच, गवर्ना जनरल, लॉड डल होजी के सासनकाल में चली, ठीक है, सेकंड पॉइंट है यहाँ पर, देखेंगे, इस सिद्धान के अनुसार, किसी सासक की मेत्यू होने पर, इस सिद्धान के अनुसार, लेखेंगे, लिख लिजए, सेकंड पॉइंट लिखेंगे, इस सिद्धान के अनुसार, किसी सासक की मेत्यू हो जाती है, ठीक है, किसी सासक की मेत्यू हो जाती है, और उसका कोई पुरुस वारिस नहीं है, तो उसकी सियासर, रियासर हडप कर ली जाएगी, ठीक है, सेकंड पॉइंट पॉइंट रिपीट कर रहा हूँ, इस सिद्धा इस सिद्धान्द के आधार पर इस सिद्धान्द के आधार पर 1788 में संबलपूर 850, उदैपूर 850, नागपूर 1853 और जहांसी 1854 और जहांसी 1854 पर अंग्रेजों ने कबजा कर लिया इस सिद्धान्द के आधार पर 1788, संबलपूर 850, उदैपूर 852, नागपूर 1853 और जहांसी 1854 पर अंग्रेजों ने कबजा कर लिया देखें काफी और पुछा जाता है, इस सबसे पहला, इस सबसे पहली रियासत कौनसी थी जिस पर अंग्रेजों ने कबजा किया था, बिलैनीद के तेहत, वो थी 17 रियासत, कब किया था 1848 में, पुछा जाता है, काफी और पुछा जा गया है कॉश्चन यह वाला, थीक है, तो तीसरा पॉइंट आपने नोट कर लिया, अब चौथा पॉइंट है, देखे, बिले नीत में एक अपवाद भी है, और अपवाद वो है, अवद की रियासत का एक अपवाद है पूरा, चूंकि अठारसो चपन में, लिखेंगे आप, अठारसो चपन में, कम्पनी ने, कम्पनी ने, अवद के नवाप पर कोशाशन का आरूप लगाते हुए, इसे भी नियंतर्ड में ले लिया, लेकिंगे ये सबसे बड़ा अपवाद है, चौथा वाला यही पॉइंट, कि सबसे बड़ी इनकी जो किरकरी हुई, सबसे ज़्यादा बिद्रों का, अवद का सा कुछाशन का आरूप लगाते हुए, इसे भी नियंतर्ड में ले लिया, अब देखिए अगली हेडिंग है आपकी नए शासन की स्थापना, नए शासन की स्थापना, पहला पॉइंट आप लिखेंगे, वारिन हैश्टिंग्स, गवर्नर जनरल वारिन हैश्टिंग्स, 1773 से 1785, के समय तक, के समय तक, कमपनी, बंगाल, बंबई और मदरास की सत्ता हांसिल कर चुकी थी, के समय तक, कमपनी, बंगाल, बंबई और मदरास की सत्ता हांसिल कर चुकी थी, के समय तक, कमपनी, बंगाल, बंबई और मदरास की सत्ता हांसिल कर चुकी थी, सेगेंड पॉइंट लिखेंगे, यहाँ पर, सेगेंड पॉइंट आप लिखेंगे, बिटिस इलाके, तीन प्रेसिडेंसी बटे थे, कौन-कौन से प्रेसिडेंसी थे, बंगाल, मदरास और बंबई, बिटिस इलाके, तीन प्रेसिडेंसी बटे थे, यहाँ आप लिखेंगे, बंगाल, मदरास और बंबई, यह बंबई, ठीक है, सासन, सासन, गवर्नर के पास होता था, यहाँ इनका जो सासन था, जो प्रेसिडेंसी यों का सासन था, वो गवर्नर के पास होता था, और सबसे उपर गवर्नर के पास होता था, और सबसे उपर गवर्नर जनरल होता था, ठीक है, थर्ड पॉइंट लिखेंगे आप, बारिन हिश्टिंग का नाम जो है, वो प्रसास की और न्याय चितर के सुदार में लिया जाता है, ठीक है, जो वारें हेश्टिंग है इसका नाम काभी बार प्रसास की सुधार और न्याय चेत्र के सुधार से सम्मद प्रसंद जबार है तो वाम कूछा जाता है 1772 में नई विवस्था की अंतरगत हर जिले में दो अदालतें इस्थाबित की गई पहली अदालत कोन सी थी पहली अदालत थी यहाँ पर सब पॉइंट रहेंगे पहली अदालत थी फोयदारी अदालत फोयदारी अदालत में आगे लिखेंगे काजी या मुप्ती के अंतरगत कलेक्टर की निगरानी में काजी और मुप्ती के अंतरगत कलेक्टर की निगरानी में ठीक है इसमें लिखेंगे यूरोपी जिला कलेक्टर इनके मुखी आते हैं जो चौथा पॉइंट आपक्स कर देज़नगे काजी के बारे में नहीं पता होगा है काजी नियायदीस को कहते हैं एक नियायदीस मुफ्ती मुफ्ती मुसलिम समधाय का एक नियायदीस जो कानूनों की ब्याक्षा करता है और काजी इसी व्याक्षा के आदार पर फैसे सुनाता है ये दोना जो पॉइंट है नोट में लिख लीजिए काजी दोनों को ऐसे इसे उतार लीजिए आप ठीक है ये तो note 1 हो गे आपका अब note 2 और एक ये तो note 1 था आपका note 1 अब अगला है ये है note 2 note 2 ठीक है 1785 में 1785 में जब बॉरेन होस्टिंग्स 1785 में जब बेरन हैस्टिंग्स इंगलेंड लोटा तो एडमेंड बरके ने उस पर बंगाल के कुसासन का रूप लगाया थीक है फलसरूप हैस्टिंग्स पर महावयोग चलाया गया महावयोग चलाया गया जो बिटिस संसद में 7 साल तक चलता रहा फिर सिर्पीट का राउंड लोट नमबर 2 अब देखिए अब देख्या पॉइंट लिख ली यह था आप पनाट पॉइंटों को शादना को 275 में 11 पर सब्कुए گ Potter कानौनों का संक्लन तयार करने का काम सॉपा गया 1775 मैं 775 मैं 1775 मैं 1775 में जारे पर करने कानौ terme पर संकलन तयार करने का काम सौपा गया ठीक सिता अब पांच में हमई सबॉइंट है पांच में सब कि इसमें सब्वॉइंट है एंबी हओल हेड और फिश कम्धिया के इस चुरम का झालगागा झालगात किया तो इस चोलमस्य को म क branch हिसाब से करता था या हिस Cape फॉया दिस से अलगलग पूम्यका से कि इंदु थर्म सास्त्री रखे गए था रखे जये छह घलते हों पीजिए कि ऐन्वाया थे ने पूं पाइन का अंग्रेजी मी निलिए ऐनो तो पांचमा पॉइंट आपका अपका कम्लीट हो गया अब अगला पॉइंट है आपका आपका इहां पर स्थमा पॉइंट यहां कर ली गई थी ठीक है साथ मा पॉइंट है 1778 तर यूरोपी नय दीसों के लिए मुस्लिम कानुनों की भी एक सहिता तयार कर ली गई ठीक है कि षाचे सबाफना की गई जो इसी में सब पॉइंट प्रके लिखेंगे साथ में इसके लाबा कलकत्ता में अपीली अदालत सदर्द नजामत अदालत की इस भी इस्थापना की गई ठीक है अब देखे आठमा पॉइंट है आठमा पॉइंट लिखेंगे आठमा पॉइंट को सुला हेडिंग टैप बना दीए आठमा पॉइंट कर दीजिए कलेक्टर ठीक है? यानि कलेक्टर आठमा पॉइंट ये वाला है कलेक्टर ठीक है से हेडिंग टैप लिए आठमा पॉइंट को कलेक्टर इसमें लिखेंगे देखी इसमें लिखेंगे कर्लेक्टर में भारती जिले में सबसे बड़ा पद। कानु विवस्ता बनाई रखना होता था कोमा कि सब पॉइंट पहला सब पोइंट ऐसी में कॉलेक्टरों यानिक बार्जी जिले में सबसे बड़ा पाद इसका सब पॉइंट पहला इसका काम इसका काम लगान और करिक्टा करना तथा नया दीसों पुलिस अज़कारियों यापर सेकिंड सब्पॉइंट है उसका कार्याल है कलेक्ट्रेट सत्ता और सरख्षड का नया केंदर बन गया था तो यह 8 पॉइंट आपके आपके आपने नोट कर लिए आप चली आगे वड़ते हैं अब देखें अगली हैडिंग है आपकी यहांपर कंपनी की फॉज कंपन सब्सक्राइब करेंगे अंग्रेज अपनी श्याना को सिपाई से बना है आर्मी कहते थे तीक है अपक्र करेंगे आप 1828 के तसक 1829 के तसक से बिटेश सामराज्य बर्मा अफगानिस्टान और मिस्तर मैवी बर्मा अफगानिस्टान और मिस्तर मैवी लड़ रहा था जहां सिफाही मस्केट याई तोड़े दार बंदूप और मैचलोक से लेष सोते थे सेकंड पॉइंट फिर्स रेपीट कर रहा हूँ 1820 के तसक से बिडिस सामराज्य, बर्मा, अफगानिस्तान और मिस्टर मैग भी लड़ रहा था जहां सिफाई, मस्केट, इन तोड़ेदार बंदूख और मैचलोग से लेस्ट होते थे थर्ड पॉइंट आप नोट करेंगे इसमें सिफाईयों को यूरोपी डंग का प्रजिक्षण और अभ्यास और अनुसासन सिखाए जाने लगा अब अंतिम में है निसकर्स अंतिम में है निसकर्स, ठीक है निसकर्स हैटिंग डाल दीजिए अब निसकर्स में पहला पॉइंट आप नोट करेंगे इसमें इस्ट इंडिया कंपणी एक ब्यापारिक कंपणी से बढ़ते बढ़ते एक भागोलिक ओपनिवेशिक सक्ती बन गई पहला पॉइंट है इस्ट इंडिया कम्पनी एक ब्यापारिक कम्पनी से बढ़ते बढ़ते एक भागोलिक ओप निवेशिक सक्टी बन गई सेगेंड पॉइंट नोट करेंगे यहाँ पर 1857 तक भार्ती उपमादीप के शर्च परसेंट भूबाग और 78% आवादी पर कंपनी का सीधा सासन इस्तापध हो चुका था तो निस्कर्स में आपने दो पॉइंट दो पॉइंट आपने नोट कर लिये अब देखेंगे अन्यत्र में है अन्यत्र में है दच्चर अफरीगा में दास ब्यापार करेंगे यहाँ पर 1834 में दास प्रथा के अंत के समय अफ्रीका के दच्छिडी सेरे पर केप में निजी स्वामित के में दासों की संक्या 36744 थी तो देगे ये था आज आपका चैप्टर और आई होब आज आपके यहां पर दो चैप्टर कवर हुए हैं यानि मैं तो एक्सपेक्ट यह करना था कि इसमें चैप्टर होंगे आप तो इसमें मात्र तीन चैप्टर और रहे गए हैं आपके आगे चार दिनों में आपकी क्लास एट की यह इस्ट्री समाप्त हो जाएगी तो आई होप आप लोग बने रहे हैं इसके लाबा इस वीडिय यह आपको मिल जाएगा ठीक है डिसक्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मैंने दे दिया है एक बीडियों से स्लेट आपको कोई भी दिक्कत हो आप मुझे निसंग को बता दी बताईए यह बार आप से यही बात क्या था हूँ कोई सब्सक्राइब आया तो मुझे तो मुझे तुरंद याद भी आ गया कि महा पर मैंने इसका लिए बताया नहीं था नहीं से जाए इसे घडिका कहाँ बोला जाता था मसे गडिका बोला जाता था अब आज उसे आज के पर विच्चम अंगरे जी वित्ट्टिट तो आज के लिए वह बाइसे तमाम सब्सक्राइब कोई सब्सक्राइब इंपॉड़ेंट सब्सक्राइब तो आज के लिए बस नाइए थैंक्स पर वाचिंग जय हैं